prahar times की न्यूज़ देखने के लिए फेसबुक पर लाइक करें, यूट्यूब पर सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें।
मैं इस्लामुद्दीन खान और आप देख रहे हैं प्रहार टाइम्स। मुंबई के घाटकोपर रेलवे स्टेशन पर एक लोकल ट्रेन से एक महिला की दुर्घटना का शिकार होने से बच गई, जिसकी सीसीटीवी फुटेज भी सामने आई है। घटना 28 अक्टूबर की बताई जा रही है, जहां घाटकोपर रेलवे स्टेशन पर एक लोकल ट्रेन खड़ी रहती है, मगर जैसे ही लोकल ट्रेन चालू होती है तभी एक महिला लोकल ट्रेन की तरफ दौड़ पड़ती है और चलती हुई लोकल ट्रेन में चढ़ने लगती है, मगर तभी संतुलन बिगड़ जाता है और महिला लोकल ट्रेन से प्लेटफॉर्म पर गिर जाती है। इसी दौरान आरपीएफ के जवान सुभाष भोसले और एक अन्य व्यक्ति ने समय रहते ही महिला को लोकल ट्रेन के पास से दूर खींच लिया ताकि महिला को चोट न लगे। वहीं इस 15 सेकंड के वीडियो को रेल मंत्री पीयूष गोयल ने ट्वीट कर लोगों से सावधानी बरतने की अपील की है। साथ ही आरपीएफ के जवान की सराहना भी की है। अक्सर देखा जाता है कि रेल यात्रा करते समय सावधानी लोग नहीं बरतते हैं, जिसकी वजह से हादसे का शिकार हो जाते हैं। घाटकोपर की इस वीडियो से सीख लेने की बेहद ज़रूरत है कि चलती लोकल ट्रेन या अन्य वाहनों से न ही उतरना चाहिए और न ही चलती हुई लोकल ट्रेन या अन्य वाहनों से उतरना चाहिए। सावधानी बरतें और सुरक्षित रहें। तमाम खबरों को जानने के लिए देखते रहिए प्रहार टाइम्स।